नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime News24. मैं हूं आपके साथ सोनिका। खबर ग्रेटर नोएडा से है, जहां दनकौर क्षेत्र के चुहरपुर बांगर गांव में फसल काटते समय कंबाइन मशीन के ऊपर बिजली का तार टूटने के कारण किसान की सात एकड़ गेहूं की फसल जलकर हुई खाक। किसानों का यह कहना है कि तीन वर्षों से लगातार विद्युत विभाग की लापरवाही की वजह से ऐसे कई एकड़ फसलों में आग लग जाती है और कोई भी सुनवाई नहीं हो पाती है। किसानों ने बताया कि आग लगने का मुख्य कारण बिजली की लाइन का नीचे होना है, जिसकी शिकायत किसानों ने कई बार विद्युत विभाग को सूचित किया है, लेकिन उसके बावजूद भी इस लाइन को सही नहीं करवाया गया और ऐसे ही हर वर्ष किसानों की गेहूं की फसल में आग लगने देखने को मिलता है। Prime News24 के लिए समीर खान की रिपोर्ट।
जिस वक्त रोटी बनाने में समय लगता है और उसे खाने में कम समय लगता है, उसी प्रकार जब कोई किसान अपनी फसल को उगाता है तो उसमें काफ़ी समय लगता है। और जब कोई ऐसी अनहोनी घट जाए जिसकी वजह से चंद मिनटों में और चंद घंटों में जलकर सब कुछ खाक हो जाए। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं समीर खान, आप देख रहे हैं Prime News24। इस वक्त हम ग्रेटर नोएडा के चौहड़पुर गांव में मौजूद हैं, जहां पर कल कम समय दो ढाई बजे दोपहर को किसानों की सात एकड़ जमीन पर गेहूं की फसल में आग लग चुकी थी। वो आग किस कारण लगी वो भी मैं आपको बताऊंगा। आग कल जो लगी थी वो विद्युत विभाग की लापरवाही से लगी थी, क्योंकि ये मैं यहाँ पर जो किसान हैं मैं आपको दिखाना चाहूँगा। एक तो ऊपर से कोरोना का कहर है, तो लॉकडाउन का कहर है, तो दूसरी तरफ किसानों के साथ ऐसी घटनाएं और ऐसी अनहोनी घट रही हैं। तो ऐसे में जो गरीब परिवार है, जो किसान है, वो कैसा गुजारा करेगा अपना। मेरे साथ वो मालिक हैं खेत के जिन्हों के जिन्हों की गेहूं की फसल में कल आग लगी थी, उनसे जानेंगे कि आखिर किस कारण आग लगी थी। सर, आपकी कल फसल में आग लगी है, सात एकड़ में लगभग पता लग रहा है, तो किस कारण आग लगी थी, क्या कहना चाहते हो?
जी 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 जी। हाँ, सात एकड़ है जी। ये मशीन कटवाने को लाए कंपास को हम, तो वो तार जो है बिल्कुल नीचे, तार होने से बिजली आ रही तारों में, एकदम उसने शॉट मारा बिजली ने तार में तार जुड़ के, क्योंकि नीचे आदमी भी नहीं निकल पा रहा, उसने ध्यान नहीं करा ड्राइवर ने, उसने एकदम ही तार में आग लगते ही ड्राइवर भी बच गए, वो वहीं बैठे रहे।
जी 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 हम्म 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 हम्म।
इतनी आग लग गई, गांव से आए कम से कम भी पाँच सौ आदमी।
अच्छा, आग किस कारण, बिजली की वजह से लगी?
बिजली से, बिजली की वजह से लगी जी।
अच्छा, तार क्या?
तार ढीले थे, तार बहुत ढीले थे, इसमें दिख
हाँ, हाँ,
नीचे लग रहे हैं,
दिख के गांठ लग रही थी।
हाँ।
और ये सुनते नहीं है, कितने कहते हैं हम सुनते नहीं, बहुत ढीले थे।
अच्छा, तार तार ढीले हैं, नीचे नीचे। बिजली के जो तार है वो नीचे हैं।
हाँ हाँ, हिलते ही और टच मार के तार में आग लग गई तो जमीन
अच्छा,
ये जो है तार जो है जो गिरने चाहिए बिजली के,
खेत में गिर पड़ा।
हाँ हाँ, कौन से तार है फिर?
वो तार नहीं है ये। ये तो लोहे के तार हैं, रस्सी के बराबर है, वो तो इतने मोटे तार आते हैं, ये लोहे के तार हैं।
लोहे के तार हैं। हाँ, अब के ही लगी या फिर हर साल ऐसे ही? कई तीन
हाँ, तीन, तीन योजना से लग रही है जी, पिछली साल भी लगी, उससे पिछली साल भी लगी।
तीन वर्षों से आप ऐसे ही देख रहे हो?
एक से देख रहे हैं जी,
अच्छा, ये आग जो लगी है नीचे तार होने के कारण लगी है, तो आपने विद्युत विभाग से कोई एप्लीकेशन या फिर कोई बात
नी, नीचे तार होने की वजह से। पिछली योजना में दी जी एप्लीकेशन
हाँ
कोई कुछ कोई नहीं सुनता
कोई सुनता नहीं है।
कोई सुनवाई नहीं हुई, कोई नहीं
कोई सुनवाई
नहीं हुई जी नहीं।
सुनता विद्युत विभाग की तरफ से।
कोई कुछ नहीं देता।
अब लॉकडाउन लग रहा है अब देखो ये क्या हालत हो रही है इसकी बच्चे भूखे मर जाएँगे क्या खाएँगे बताओ हम।
हाँ
क्या खाएँगे बताओ।
हाँ, सात एकड़ जमीन थी आपकी।
सात एकड़ ज़मीन है जी।
ये आप देख रहे हो कि मैं आपको, मेरे पास खुद कहने के लिए शब्द नहीं है। ये आप देख रहे होंगे कि किसानों ने कितनी मेहनत से ये जो गेहूं के जो दाने हैं वो कितनी मेहनत से इन्होंने उगाए होंगे, कितनी मेहनत की होगी इन्होंने, पानी लगाया होगा, लेकिन
पानी लगा रहे हैं जुताई करवा रहे हैं खाद लगा रहे हैं।
कर्जा भी लेके खाया क्या
कर्जा।
विद्युत विभाग की तरफ से, उनकी लापरवाही की तरफ से इनका सब कुछ जलकर खाक हो गया।
करे? परेशान है साहब।
ये इनके बच्चे हैं छोटे छोटे यहाँ पे, ये बच्चे क्या खाएंगे?
बच्चे क्या खाएँगे?
आज मेरे पास कहने के लिए शब्द नहीं है, क्योंकि हम कई दिनों से ऐसी तस्वीरें देख रहे हैं जो हमें नहीं, जो हमें नहीं देखनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए किसानों के साथ। और ये देखिए, ये बाबा हैं, बड़े बूढ़े हैं,
कोई नहीं सुन रहा साहब कोई नहीं सुनता। हम परेशान है कोई आते चले जाते कोई नहीं सुनता हमारे। जल के खाक हो गई क्या खाएँगे बच्चे क्या करेंगे?
ये देखो बड़े बूढ़े हैं, इन्होंने कितनी मेहनत की होगी और कर्जा लेकर लगाया।
क्या करेंगे? कर्जा लेके लगाया
ये कह रहे हैं सब कुछ जलकर खाक हो गया, बेचारे क्या करेंगे?
क्या करें?
ऐसे में जब किसानों की ये स्थिति हो रही है तो आम जनता क्या करेगी और जो मजदूर है वो क्या करेंगे? अब तक कल जो आग लगी थी, ये बताइए, आग जो लगी थी कल, आपने कोई प्रशासन यहाँ पर बिजली विभाग या फिर कोई भी पहुंचा, अधिकारी मौके पर
जी। बिजली बिजली
कोई नहीं आया।
पहुंचा?
विभाग नहीं आया जी।
बिजली विभाग नहीं आया।
नहीं।
ना
बिजली विभाग की लापरवाही से पुलिस आई थी।
पुलिस आई पुलिस आई। और एक घंटा बाद
पुलिस आई थी।
कोई जिला का कोई बड़ा अधिकारी आया
पट एक घंटे बाद पटवारी आया था।
पटवारी आया जी।
एक घंटे बाद?
हाँ।
जी जी जी।
तो जैसे आग लगी थी तो आग बुझाने वाली जो मशीन होती है वो कितने समय बाद आई थी?
वो नहीं आई जी। एक घंटा बाद आई, वो तो छोटी सी आई जी।
छोट क्या मशीन आई थी?
आग बुझ एक आई बुझ चुकी जब तक आग।
एक।
कोई बड़ा जिला का अधिकारी कोई आया?
कोई नहीं आया साहब।
कोई नहीं आया जी।
अच्छा, पुलिस आई, उन्होंने क्या आश्वासन दिया था आपको?
उसने पुलिस ने ये बात कही जी, तुम्हारा जितना भी नुकसान हुआ है और फिर उस पैसे दिलवाएँगे तुम्हारा।
हाँ, अच्छा, तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा, मैं कैमरामैन से कहूँगा कि दिखाए, ये खड़ी फसल थी गेहूं की जो बिजली की लापरवाही से आग लग चुकी थी।
जी। गवर्नमेंट पैसे दिलवाएँगे।
कंपाउंड मैं उधर दिखाना चाहूँगा आपका, यही वो कंबाइन मशीन है जिसमें तार छुपने से, तार का शॉर्टकट लगने से, टूटने से जो कंपाउंड में जो है वो आग लग चुकी थी।
ड्राइवर भी बच गए हो।
और मैं आपको ये भी दिखाऊंगा कि ये तार जो है बिजली विभाग के जो बिजली के जो तार हैं वो कितने ऊंचे हैं, कितने नीचे। ये देखो, ये तार नीचे पड़ रहे हैं और ऐसे में तार जब नीचे पड़ जाएं और किसानों की फसल के ऊपर कर ये तार लाइन बिजली जाए, बिजली की लाइन जाए तो आग लग जाती है। और यहाँ पर ये जो कम से कम सात एकड़ ज़मीन थी जो पूरी जलकर खाक हो चुकी है। अब सवाल ये है कि क्या अब तक इन्हें क्या सरकार की तरफ से क्या आश्वासन मिलता है? कुछ ना कुछ सरकार प्रशासन इनकी कोई मदद करती है जिससे ये अपने परिवार का गुजारा कर सके, अपने बच्चों का पेट भर सके, क्योंकि इन्होंने जो महीनों से सालों से ये जो मेहनत कर रहे थे उस पर सब पानी फिर चुका है। ऐसे और ये ये बताइए कि बच्चे कितने बड़े बड़े छोटे बच्चे होंगे?
छोटे छोटे बच्चे हैं जी।
हाँ।
पूरे गांव के आगे ये थोड़ा सा बच गया जी, ये थोड़ा सा कोना,
जी।
गांव पूरा गांव टूट
वो भी आग बच्चे इनके कपड़े फूक गए हैं,
हाँ।
के पड़ा दी और गांव भी
पूरा गांव टूट के पड़ा जी।
हाँ, गांव के लोग भी आए।
आए, गांव के पूरा गांव आया जब जाके आग बुझी पाई।
आए
अन्य नहीं तो दोपहरी पड़ रही, आग आने नहीं दे रही सामने को।
और और भी बहुत, और भी बहुत अनाज फूक जाता।
और भी गांव के आए थे
अच्छा,
हाँ जी जी।
बचाने के लिए।
इनके छोटे छोटे बच्चे हैं और ये चाहते हैं कि इनके छोटे छोटे जो बच्चे हैं उनका किसी भी तरीके सरकार की तरफ से कोई मदद पर मिले ताकि ये अपने बच्चों का भरपूर पोषण कर सके। मैं समीर खान, Prime News24 के लिए कैमरामैन राजकुमार के साथ ग्रेटर नोएडा।